हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dipankar, welcome to photography tips Hindi. दोस्तों, जब हम फोटोशॉप, lightroom या किसी भी सॉफ्टवेयर या ऐप पे बेसिक Post-Processing करते हैं तो हम बेसिकली हमारा इमेज को देख के यहाँ पे जो सारे बेसिक Post-Processing टूल्स या sliders है, जैसे कि यहाँ पे exposure, contrast, highlight, shadows, whites, blacks, texture, clarity, dehaze, vibrance, saturation, ये सारे बेसिक एडजस्टमेंट slider को रैंडमली चेंज करते हैं और देखते हैं कि कहाँ पे हमारा इमेज हमको ठीक ठाक दिख रहा है। और दोस्तों, क्या आपको एक्चुअल में पता है कि आप जब इन एक एक slider को चेंज कर रहे हैं तो ये बेसिकली आपका इमेज में क्या क्या इम्पैक्ट कर रहा है या आपका इमेज में क्या क्या चेंजेस कर रहा है? क्या आपको पता है कि यहाँ पे जो Highlights और Whites है और जो Shadows और Blacks है उनमें डिफरेंस क्या है? या क्या आपको पता है कि यहाँ पे आप जब texture, clarity, Dehaze या Contrast को आप जब चेंज करते हैं तो ये आपका इमेज में बेसिकली क्या क्या एडजस्टमेंट या चेंजेस कर रहा है? या क्या आपको यहाँ पे पता है कि यहाँ पे जो vibrance और saturation है इनमें बेसिकली डिफरेंस क्या है? I know यहाँ पे ज़्यादातर लोगों को ये पता नहीं होता है और हम बेसिकली रैंडमली ये चेंज करते हैं और देखते हैं कि कहाँ पे हमारा इमेज ठीक ठाक दिख रहा है। तो मैं इस वीडियो में यहाँ पे जो सारे बेसिक एडजस्टमेंट slider है उन सारे sliders को एक एक करके विथ प्रैक्टिकल एग्जांपल आपके साथ डिस्कस करूंगा, ताकि आप आपका इमेज का कंडीशन या टाइप के हिसाब से ये सारे बेसिक एडजस्टमेंट को ठीक ठाक से अप्लाई कर सके। तो मैं यहाँ पे आपको पहले ही बता दे रहा हूँ कि ये जो वीडियो है वो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, क्योंकि मैं इस वीडियो में हर एक ऑप्शन को टाइम लेके बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो आप में से जो एक्चुअल में सीखना चाहते हैं मैं उन लोगों को बोलूँगा कि आप ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना, और मुझे यहाँ पे पूरा यकीन है ये वीडियो लास्ट तक देखने के बाद आपका जो बेसिक Post-Processing है वो हंड्रेड परसेंट आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे इस वीडियो के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ adobe camera raw 12.2, और अगर आप adobe lightroom को यूज़ करते हैं तो lightroom में भी डेवलपमेंट मॉड्यूल में आपको यही सारे बेसिक एडजस्टमेंट sliders देखने को मिल जाएगा। और अगर आप अलग सा कोई एडिटिंग सॉफ्टवेयर या ऐप को भी यूज़ करते हैं तो भी आपको वहाँ पे इन सारे बेसिक एडजस्टमेंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ये वीडियो आप लास्ट तक ज़रूर देखना। तो वीडियो लास्ट तक देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना। अगर आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वीडियो के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ ये बहुत ही ब्यूटीफुल ओरिएंटल हनी बजर्ड का फोटो को। बेसिकली ये कोई प्री प्लान्ड शॉट नहीं था, मैं उस टाइम बेसिकली एक दूसरा कोई बर्ड को शूट कर रहा था और सडनली मैंने इसको आते हुए देखा और मैं उस टाइम मैनुअल मोड में शूट कर रहा था, तो मैंने सेटिंग्स भी नहीं चेंज किया और जो मेरा सेटिंग्स था उस सेटिंग्स में ही इसके तरफ कैमरा को पॉइंट किया और दो चार शॉट्स लिया और यहाँ पे ये फोटो मुझे मिला। तो यहाँ पे उस टाइम जो स्काई था वो बहुत ही ब्राइट था, तो इसलिए आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो स्काई यानी कि जो बैकग्राउंड है वो थोड़ा सा ब्राइट या थोड़ा सा ओवर एक्सपोज्ड है और यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो थोड़ा सा अंडर एक्सपोज्ड आपको देखने को मिल रहा है। तो ये फोटो मैंने लिया था Nikon D7500 और Nikon 200 to 500 mm lens को यूज़ करके। तो उस टाइम मेरा जो कैमरा सेटिंग्स था वो था, उस टाइम मेरा आईएसओ था 500, जो शटर स्पीड था वो था वन एट हंड्रेड सेकेंड और यहाँ पे जो एपर्चर था वो था एफ एट। तो यहाँ पे camera raw के अंदर ऊपर लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे कुछ टूल्स देखने को मिल रहा है। तो चलिए पहले इस सारे टूल्स के बारे में एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट टूल आपको देखने को मिल रहा है वो है जूम टूल। तो आप यहाँ पे इस जूम टूल आइकन के ऊपर क्लिक करके या कीबोर्ड में Z की को प्रेस करके आप इस टूल को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम इस जूम टूल को यूज़ करते हैं हमारा इमेज का किसी पर्टिकुलर पोर्शन पे जूम करने के लिए। इसका मतलब इस जूम टूल को सिलेक्ट करके आपका इमेज का कोई पर्टिकुलर पोर्शन में अगर आप क्लिक करते रहेंगे तो आपका इमेज उस पोर्शन में जूम होता रहेगा। बेसिकली हम जब फोटोशॉप या lightroom में ये सारे बेसिक एडजस्टमेंट करते हैं तो हमारा सब्जेक्ट का कोई पर्टिकुलर पोर्शन में क्या चेंजेस हुआ है उसको ठीक ठाक से देखने के लिए आपका सब्जेक्ट का उस पोर्शन में जूम कर लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों बेसिकली फोटोशॉप में इमेज को जूम करने के लिए हम कंट्रोल प्लस और जूम आउट करने के लिए कंट्रोल माइनस की को प्रेस करके भी जूम कर सकते हैं, मगर उस केस में आपका इमेज सिर्फ सेंटर पोर्शन में ही जूम होता है। पर इन दिस केस अगर आप इस जूम टूल को सिलेक्ट करके आपका इमेज का जिस पोर्शन पे आप जूम करना चाहते हैं वहाँ पे अगर माउस से लेफ्ट क्लिक करेंगे या करते रहेंगे तो आप उस पर्टिकुलर पोर्शन में आप बहुत ही क्विकली जूम कर पाएंगे। आपको यहाँ पे नीचे लेफ्ट कॉर्नर में एक प्लस और एक माइनस सिंबल आपको देखने को मिलेगा और बेसिकली आप इस प्लस माइनस सिंबल पे क्लिक करके भी आपका इमेज को जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं। और यहाँ पे ही आपको जूम लेवल परसेंटेज का एक इंडिकेटर भी आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जूम टूल के बाद आपको जो टूल देखने को मिल रहा है वो है हैंड टूल। तो हम यहाँ पे इस हैंड टूल आइकन के ऊपर क्लिक करके या हमारा कीबोर्ड पे एच की को प्रेस करके हम इस टूल को सिलेक्ट करते हैं। तो बेसिकली इस टूल का जो काम है, जब हम हमारा इमेज को जूम कर लेते हैं तो हम इस टूल को सिलेक्ट करके अपना इमेज को अपना फ्रेम के अंदर बहुत ही आसानी से मूव करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। यहाँ पे इसके बाद जो टूल्स आपको देखने को मिल रहा है वो है WHITE BALANCE टूल। तो बेसिकली इस टूल को सिलेक्ट करके अगर आप आपका इमेज का कोई न्यूट्रल ग्रे या कोई वाइट एरिया पे अगर आप क्लिक करेंगे तो फोटोशॉप का एल्गोरिदम ऑटोमेटिकली आपका जो लाइट सोर्स है उसको डिटेक्ट कर लेगा और वो WHITE BALANCE को ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर लेगा।
ओके दोस्तों, आज का वीडियो का जो मेन टॉपिक है वो है इन सारे बेसिक एडजस्टमेंट स्लाइडर। तो मैं अभी के लिए ये टूल पोर्शन को स्किप कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं इन सारे टूल्स को एक एक करके एक्सप्लेन करने जाऊँगा तो वीडियो एक घंटा दो घंटा लंबा हो सकता है। तो मैं इन सारे टूल्स के ऊपर अलग सा वीडियो बाद में बनाऊँगा। यहाँ पे आपको टॉप राइट पे इस इमेज का आरजीबी हिस्टोग्राम आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे हिस्टोग्राम भी एक अलग सा टॉपिक है, तो हिस्टोग्राम कैसे रीड करता है या हिस्टोग्राम के ऊपर अलग से डेडिकेटेड वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा। तो यहाँ पे इसके बाद बेसिक एडजस्टमेंट्स सेक्शन पे जो फर्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है वो है ट्रीटमेंट, और ट्रीटमेंट के अंदर आपको यहाँ पे कलर और ब्लैक एंड व्हाइट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे ऑलरेडी कलर पे सेट है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है और उसके अंदर आपको यहाँ पे कुछ डिफरेंट कलर प्रोफाइल प्रीसेट आपको देखने को मिल रहा है, जैसे कि Adobe colour, Adobe landscape, portrait, standard, vivid, monochrome. और यहाँ पे आप ब्राउज ऑप्शन पे आके यहाँ पे उस हर एक प्रीसेट का जो प्रीव्यू है वो भी आप देख सकते हैं। तो आप जो आपका कैमरा में सेट पिक्चर कंट्रोल ऑप्शंस देखते हो ये भी बेसिकली सेम ही है। तो ये बेसिकली आपका इमेज का colour tone, exposure, contrast, highlight, shadows, texture, clarity, vibrance, saturation, इन सब कुछ को एडजस्ट करके क्रिएट किया हुआ कुछ प्रीसेट है जो कि आप डिफरेंट सब्जेक्ट सिचुएशन का फोटो में यूज करके आप उस तरह का कलर टोन आप पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे बर्ड या Wildlife photography के लिए मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि सब्जेक्ट का जो एक्चुअल कलर है या जो उस टाइम का नेचुरल कलर टोन है, आप जितना हो सके उसको नेचुरल रखने का ट्राई कीजिए। तो इसलिए यहाँ पे मैं इसको एडोबी कलर पे ही सेट करके रखता हूँ। तो यहाँ पे इसके बाद WHITE BALANCE का सेक्शन में आपको यहाँ पे कुछ डिफरेंट लाइटिंग कंडीशन का कुछ WHITE BALANCE का ऑप्शंस देखने को मिल रहा है। बेसिकली ये सारे ऑप्शंस आपका कैमरे के अंदर ही आपको देखने को मिलता है। तो मैं ज़्यादातर टाइम बर्ड या Wildlife photography के लिए ऑटो WHITE BALANCE पे ही शूट करता हूँ, और हमारा जो मॉडर्न कैमराज है वो most of the time auto white balance पे ही एक्यूरेट WHITE BALANCE हमको देता है, अगर लाइटिंग कंडीशन ज़्यादा चैलेंजिंग ना हो तो। तो इसको मैं यहाँ पे एज शॉर्ट पे ही सेट करके रखता हूँ। तो इसके बाद आपको जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है टेम्परेचर। तो बेसिकली इस स्लाइडर को हम यूज़ करते हैं मैनुअली WHITE BALANCE या कलर टेम्परेचर को चेंज करने के लिए। तो इनिशियली ये आप जब शूट कर रहे थे तो उस टाइम का जो WHITE BALANCE था वहाँ पे ही सेट रहता है, और आप जितना जितना इस स्लाइडर को राइट की तरफ ले जाएंगे तो आपका इमेज में एक वार्मी टोन आपको देखने को मिलेगा, और जितना जितना आप इस स्लाइडर को लेफ्ट की तरफ ले जाएंगे तो आपका इमेज में ब्लूइश या कूल टोन आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों जैसे मैं बताया Wildlife photography में आप जितना नेचुरल कलर टोन रखेंगे उतना बेहतर है। और यहाँ पे हमारा जो मॉडर्न कैमराज है अगर लाइटिंग कंडीशन उतना चैलेंजिंग नहीं है तो most of the time auto white balance में ही परफेक्ट कलर टेम्परेचर पे ही अपना फ़ोटो को क्लिक करता है। तो अगर यहाँ पे इस फोटो की बात करें तो यहाँ पे कलर टेम्परेचर मुझे ऑलमोस्ट परफेक्ट ही लग रहा है, पर यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो मुझे थोड़ा सा स्लाइडली वर्मी लग रहा है। तो मैं यहाँ पे इस स्लाइडर को थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ ले जाके जो वर्मी टोन है उसको थोड़ा सा ठीक करूँगा। यहाँ पे और एक मैं इम्पोर्टेंट चीज़ बताना भूल गया, यहाँ पे नीचे की तरफ ये जो आइकॉन आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पे क्लिक करके आप इमेज का बिफोर और आफ्टर चेंजेस आपका जो इमेज हुआ है वो आप बहुत ही इजीली देख पाएंगे। यहाँ पे मैं WHITE BALANCE चेंज का अगर मैं थोड़ा सा बेटर एग्जांपल आपको दिखाऊं तो अगर आप इस पर्पल हिरन का फोटोग्राफ्स को देखेंगे तो ये फोटो भी मैंने ऑटो WHITE BALANCE पे ही लिया था, पर यहाँ पे आप देख पाएंगे कि इमेज में ज़्यादा वर्मी टोन आपको देखने को मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे इसको बहुत ही आसानी से इस टेम्परेचर स्लाइडर को लेफ्ट की तरफ ले जाके उस टाइम का जो नेचुरल कलर टेम्परेचर था वो मैं अचीव कर पा रहा हूँ। दोस्तों मैं WHITE BALANCE के ऊपर एक अलग सा डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बनाया था, अगर आपने नहीं देखा तो वो वीडियो आप देख सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसके बाद जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है टिंट। तो बेसिकली दोस्तों बहुत ही चैलेंजिंग लाइटिंग कंडीशन में शूट करने के टाइम आपका इमेज में कुछ कुछ टाइम ग्रीन या मैजेंटा कलर कस्ट या टिंट आपको देखने को मिलता है। तो आप यहाँ पे इस स्लाइडर पे आके इमेज में जो उस अनवांटेड ग्रीन या मैजेंटा टिंट है आप उसको कॉम्पेंसेट कर पाएंगे। तो यहाँ पे इसके बाद जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है Exposure. तो बेसिकली हम इस स्लाइडर को यूज़ करते हैं हमारा इमेज का ओवरऑल ब्राइटनेस को ज़्यादा या कम करने के लिए। दोस्तों क्या होता है मैनुअल मोड में शूट करने के टाइम स्पेशली वाइल्ड लाइफ या bird photography में क्या कुछ कुछ टाइम ओवरऑल इमेज हमारा अंडर एक्सपोज या ओवर एक्सपोज्ड हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर हमारा इमेज बहुत ही ज़्यादा ओवर एक्सपोज्ड हो चुका है तो हम इस Exposure slider को लेफ्ट की तरफ ले जाके उस इमेज का ब्राइटनेस को कम कर सकते हैं, या हमारा इमेज अगर ओवरऑल अंडर एक्सपोज्ड हो चुका है तो हम इस Exposure slider को राइट की तरफ ले जाके उस इमेज का ब्राइटनेस को ज़्यादा कर सकते हैं, या उस टाइम का जो नेचुरल ब्राइटनेस था या जो नेचुरल लाइट या Exposure था हम उसको अचीव कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पे इस फोटो की बात करें तो यहाँ पे जो बैकग्राउंड है यानी कि जो स्काई है वो थोड़ा सा ब्राइट है, यानी कि थोड़ा सा ओवर एक्सपोज्ड है, और यहाँ पे जो सब्जेक्ट है यानी कि जो बर्ड है वो थोड़ा सा डार्क यानी कि स्लाइटली अंडर एक्सपोज्ड है। और मैं जैसे आपको बताया अगर आप इस Exposure slider को राइट की तरफ ले जाएंगे तो आपका ओवरऑल इमेज का जो ब्राइटनेस है या जो Exposure है वो ज़्यादा होगा, यानी कि वो और भी ब्राइट होगा। और अगर आप इस Exposure slider को लेफ्ट की तरफ ले जाएंगे तो आपका ओवरऑल इमेज का जो ब्राइटनेस है वो कम होगा, यानी कि आपका इमेज ओवरऑल डार्क होगा। तो अगर इस फोटो में हम इस Exposure slider को राइट की तरफ ले जाता हूँ यानी कि Exposure ज़्यादा करता हूँ तो आप देख पाएंगे हमारा जो सब्जेक्ट था यानी कि जो बर्ड था वो थोड़ा सा डार्क था, वो तो ब्राइट हो चुका है, मगर उसके साथ साथ जो ओवर एक्सपोज स्काई था उसका ब्राइटनेस और भी ज़्यादा हो चुका है और उसका कोई भी डिटेल्स यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, उसका कलर टोटली वैनिश्ड हो चुका है। तो ठीक इसी तरह अगर हम इस Exposure slider को लेफ्ट की तरफ ले जाते हैं तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो स्काई है उसका ब्राइटनेस कम हो चुका है और उसका जो डिटेल है यानी कि जो एक्चुअल कलर है वो हमें देखने को मिल रहा है, मगर उसके साथ साथ यहाँ पे जो बर्ड है यानी कि जो सब्जेक्ट है वो और भी डार्क हो चुका है और उसका डिटेल लॉस्ट हो चुका है। पर मुझे यहाँ पे जो चाहिए, यहाँ पे जो मेरा सब्जेक्ट है यानी कि जो बर्ड है उसका ब्राइटनेस भी ठीक ठाक मुझे चाहिए और उसके साथ साथ जो बैकग्राउंड है यानी कि जो स्काई है वो भी परफेक्टली एक्सपोज्ड हमें चाहिए और उसका एक्चुअल कलर डिटेल्स हमें चाहिए। तो मैं यहाँ पे ब्राइटनेस slider को थोड़ा सा ज़्यादा करूँगा, जहाँ पे देखूँगा कि हमारा जो सब्जेक्ट है यानी जो बर्ड है वो ठीक ठाक से एक्सपोज्ड हुआ है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि बर्ड के साथ साथ स्काई का जो ब्राइटनेस है वो और भी ज़्यादा बढ़ चुका है। तो मैं यहाँ पे स्काई को आने वाले कुछ एडजस्टमेंट slider पे ठीक करूंगा। अगर मैं इस Exposure को करेक्ट करने का कोई बेटर एग्जांपल आपको दिखाऊं तो आप अगर इस स्पॉटेड आउल का फोटोग्राफ्स को देखेंगे तो मैं जिस टाइम इस फोटो लिया था, मेरा जो कैमरा सेटिंग्स था उसमें ये फोटो थोड़ा सा डार्क या अंडर एक्सपोज्ड मुझे मिला। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मैं इस Exposure slider को राइट की तरफ ले जाके इमेज का जो एक्चुअल ब्राइटनेस यानी कि Exposure है वो मैं बहुत ही ईजीली अचीव कर पा रहा हूँ। ठीक इसी तरह अगर आप इस प्लेन प्रीनिया के फोटोग्राफ्स को देखेंगे तो ये इमेज जब मैं लिया था, मेरा जो सेटिंग्स था उसमें बहुत ही ज़्यादा ओवर एक्सपोज्ड आ चुका है। तो मैं बहुत ही आसानी से इस Exposure slider को लेफ्ट की तरफ ले जाके उस टाइम का जो एक्चुअल Exposure यानी कि जो एक्चुअल या परफेक्ट ब्राइटनेस था वो मैं अचीव कर पा रहा हूँ। तो मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि अगर आप रॉ में शूट करते हैं तो आप बहुत ही आसानी से अगर आपका इमेज ओवर एक्सपोज या अंडर एक्सपोज हो जाता है तो आप उसको रिकवर कर सकते हैं, पर अगर आप जेपैग में शूट करते हैं तो आप ये उतना अच्छे से नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे इसके बाद जो slider आपको देखने को मिल रहा है वो है Contrast. तो आपका इमेज में जो लाइटर और डार्कर एरिया के अंदर रिलेशनशिप है उसको हम Contrast कहते हैं। यहाँ पे अगर इस Contrast slider को आप राइट की तरफ ले जाएंगे तो Contrast ज़्यादा होगा और लेफ्ट की तरफ ले जाएंगे तो Contrast कम होगा। तो जब आप इस Contrast slider को ज़्यादा या कम करते हो ये बेसिकली आपका इमेज का मिड टोन का लाइटर और डार्कर पोर्शन में अफेक्ट करता है। यानी कि Contrast को ज़्यादा करने का मतलब आपका इमेज का मिड टोन में जो डार्कर पार्ट है वो और भी डार्क होगा और मिड टोन में जो लाइटर पोर्शन है वो और भी ब्राइट होगा। ठीक इसी तरह जब आप Contrast slider को लेफ्ट की तरफ ले जाएंगे या कम करेंगे तो आपका इमेज का मिड टोन में जो डार्कर पार्ट है वो ब्राइट होगा और मिड टोन में जो लाइटर पोर्शन है वो डार्क होगा। तो अब अगर इस फोटो की बात करें तो इस फोटो में डार्कर एरिया है वो एनफ डार्क है और जो ब्राइट पोर्शन है वो एनफ ब्राइट है, तो हम इसे एक Contrast इमेज कह सकते हैं। तो इसलिए अगर मैं यहाँ पे इमेज का Contrast को अगर कम करूँगा तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो डार्कर पोर्शन है वो थोड़ा सा ब्राइट हो चुका है और यहाँ पे बर्ड का जो फेदर डिटेल है वो भी और भी उभर के आया है। और उसके साथ साथ स्काई का जो ब्राइटनेस है वो भी थोड़ा सा कम हो चुका है और उसका थोड़ा सा डिटेल हमें वापस मिल गया है। तो यहाँ पे इसके बाद जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है Highlights. तो बेसिकली हम इस स्लाइडर को एडजस्ट करके इमेज का जो हाईलाइट पार्ट है यानी कि जो सिर्फ ब्राइट पार्ट है उसको हम मॉडिफाई करते हैं। मतलब अगर हम इस हाईलाइट स्लाइडर को राइट की तरफ ले जाएंगे यानी कि हाईलाइट को ज़्यादा करेंगे तो इमेज का जो सिर्फ ब्राइट पोर्शन है यानी कि इस इमेज के लिए यहाँ पे जो स्काई है वो आपको ब्राइट देखने को मिल रहा है, तो सिर्फ वो ब्राइट पार्ट पे ही इफेक्ट करता है। यानी कि जब हम Highlights को ज़्यादा करते हैं तो ब्राइट पार्ट और भी ब्राइट होता है। और अगर हम इस हाईलाइट स्लाइडर को लेफ्ट की तरफ ले जाते हैं यानी कि हाईलाइट को कम करते हैं तो इमेज का जो सिर्फ ब्राइट पोर्शन है यानी कि जो हाईलाइट पोर्शन है उसका ब्राइटनेस कम होता है। यानी कि ये इमेज का जो डार्कर एरिया है यानी कि जो Shadows पोर्शन है उस पर कोई इफेक्ट नहीं करता है, सिर्फ हाईलाइट पोर्शन में ही इफेक्ट करता है। इस फोटो में हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो बैकग्राउंड है यानी कि जो स्काई है यानी कि जो हाईलाइट पार्ट है वो बहुत ही ब्राइट है। तो मैं इसको यहाँ पे हाईलाइट स्लाइडर को लेफ्ट की तरफ ले जाके हाईलाइट को कम करूँगा ताकि स्काई का जो ब्राइटनेस है वो कम हो और स्काई का जो एक्चुअल कलर है वो निकल के आए। यहाँ पे इसके बाद जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है Shadows. तो हाईलाइट स्लाइडर की तरह यहाँ पे शैडो स्लाइडर को हम एडजस्ट करके इमेज का जो शैडो पार्ट है यानी कि जो डार्क पार्ट है उसका ब्राइटनेस को हम कंट्रोल करते हैं। यानी कि अगर हम इस शैडो स्लाइडर को राइट की तरफ ले जाएंगे तो यहाँ पे इमेज का जो डार्क पार्ट है यानी कि जो बर्ड का फेदर का पार्ट है उसका ब्राइटनेस ज़्यादा होगा, पर ये आपका इमेज का ब्राइट पोर्शन पे कोई इफेक्ट नहीं करेगा, सिर्फ जो Shadows पार्ट है उसको ही चेंज करेगा। ठीक इसी तरह अगर हम इस Shadows को कम करते हैं तो इमेज का जो Shadows पार्ट है उसका ब्राइटनेस और भी कम होगा। तो इस इमेज में जो बर्ड का फेदर है वो थोड़ा सा मुझे डार्क देखने को मिल रहा है यानी कि वो शैडो पार्ट है, तो मैं इसका डिटेल को थोड़ा सा लाना चाहता हूँ। तो मैं इसको मैं इस शैडो स्लाइडर को राइट की तरफ ले जाके बर्ड का जो फेदर डिटेल है या जो या जो ब्राइटनेस है वह उसको वापस ला रहा हूँ। तो यहाँ पे इसके बाद जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है Whites. तो आपका इमेज का हाईलाइट पोर्शन में या ब्राइट पोर्शन में जो व्हाइट क्लिपिंग है उसको हम एडजस्ट करने के लिए ये व्हाइट स्लाइडर को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जो हाईलाइट स्लाइडर है और जो व्हाइट स्लाइडर है ये दोनों ही इमेज का जो ब्राइट पोर्शन है उस पर ही अफेक्ट करता है। पर यहाँ पे Highlights और Whites में जो डिफरेंस है, यहाँ पे ये हाईलाइट स्लाइडर को हम लेफ्ट की तरफ ले जाके इमेज का हाईलाइट पोर्शन में से जो डिटेल है उसको हम वापस ला सकते हैं और हम इस व्हाइट स्लाइडर को यूज़ करते हैं इमेज में ट्रू व्हाइट को डिफाइन करने के लिए। एज ए एग्जांपल, जब हम इस हाईलाइट स्लाइडर को लेफ्ट की तरफ ले जाके किसी इमेज का जो हाईलाइट पोर्शन है उसमें से जो डिटेल्स है वो वापस लाने का ट्राई करते हैं तो उस टाइम क्या होता है, इमेज का जो एक्चुअल व्हाइट पोर्शन है वो थोड़ा सा डल हो जाता है। तो उस टाइम हम इस व्हाइट स्लाइडर को थोड़ा सा राइट की तरफ ले जाके इमेज का जो व्हाइट पॉइंट वैल्यू है उसको हम ज़्यादा करके इमेज का जो ट्रू यानी कि जो एक्चुअल व्हाइट कलर है या जो उनमें से डिटेल है वो हम वापस ला सकते हैं। तो यहाँ पे हिस्टोग्राम के ऊपर राइट कॉर्नर में आपको हाईलाइट क्लिपिंग वार्निंग आइकॉन और लेफ्ट साइड पे आपको Shadows क्लिपिंग वार्निंग आइकॉन देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पे simply highlight clipping warning icon के ऊपर क्लिक करके आपका इमेज में से जो ब्लोन हाईलाइट पार्ट है उसको आप देख पाएंगे। तो यहाँ पे इस फोटो के लिए अगर मैं यहाँ पे हाईलाइट क्लिपिंग वार्निंग आइकन पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे इमेज में से बहुत ज़्यादा कोई ब्लोन हाईलाइट पार्ट आप नहीं देख पा रहे हैं। पर अगर मैं यहाँ पे इस इमेज को जूम करूँगा तो आपको यहाँ पे बर्ड का आईज पे और यहाँ पे बीक पे थोड़ा सा रेड इंडिकेटर आपको देखने को मिल रहा है। मतलब ये पोर्शन आपका इमेज का ब्लोन हाईलाइट पार्ट है, यानी कि मतलब यहाँ पे हाईलाइट पोर्शन में जो कलर डिटेल्स है वो टोटली वैनिश्ड हो चुका है। तो इन दिस केस यहाँ पे मैं डिटेल को वापस लाने के लिए यहाँ पे इस व्हाइट स्लाइडर को थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ अगर मैं करूँगा तो आप देख पाएंगे जो ब्लोन आउट हाईलाइट पार्ट था उनमें से जो डिटेल्स था वो वापस आ चुका है और वो इंडिकेटर भी वैनिश्ड हो चुका है। तो ठीक इसी तरह अगर आप किसी इमेज को एडिट कर रहे हैं जहाँ पे जो वाइट पोर्शन है वो थोड़ा सा एक्चुअल वाइट से डल है, तो आप उस टाइम इस वाइट स्लाइडर को थोड़ा सा राइट की तरफ ले जाके जो एक्चुअल वाइट है या वाइट पोर्शन में जो एक्चुअल डिटेल्स है आप उसको वापस ला सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है Blacks. तो बेसिकली हमारा इमेज में जो ब्लैक पॉइंट्स है या जो ब्लैक क्लिपिंग्स है हम उसको एडजस्ट करने के लिए ये ब्लैक स्लाइडर को यूज़ करते हैं। तो बेसिकली जब हम इस शैडो स्लाइडर को प्लस करते हैं तो इमेज में जो डार्क या जो ब्लैक पोर्शन है उनमें से डिटेल वापस आ जाता है, पर यहाँ पे जो ट्रू ब्लैक कलर है वो थोड़ा सा फेड हो जाता है या वो ट्रू ब्लैक नहीं रहता है। और इसलिए हम इस ब्लैक स्लाइडर को एडजस्ट करके इमेज में जो ट्रू Blacks है उसको हम डिफाइन करते हैं या उसको हम अचीव करते हैं। तो आप जिस फोटो को एडिट कर रहे हो वहाँ पे अगर ब्लैक क्लिपिंग्स है तो आप सिंपली यहाँ पे शैडो क्लिपिंग वार्निंग आइकॉन के ऊपर क्लिक करके आपका इमेज में जिस जिस पोर्शन में ब्लैक क्लिपिंग है उसको आप मॉनिटर कर सकते हैं। जैसे कि इस फोटो के लिए अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ पे कोई इंडिकेटर देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि इस फोटो में कोई भी ब्लैक क्लिपिंग नहीं है। पर अगर मैं इस ब्लैक स्लाइडर को बहुत ही ज़्यादा लेफ्ट की तरफ करूँगा तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो ब्लू इंडिकेटर है वहाँ पे आपको ब्लैक क्लिपिंग देखने को मिल रहा है। तो प्राइमरीली अगर आपका इमेज में ऐसा कोई इंडिकेटर देखने को मिल रहा है तो सिंपली आप यहाँ पे इस ब्लैक स्लाइडर को राइट की तरफ ले जाके इस ब्लैक क्लिपिंग्स को रिमूव कर पाएंगे। या आपका इमेज में से जो ब्लैक पोर्शन है वो बहुत ही ज़्यादा फेड हो चुका है या ब्लैक कलर का जो डिटेल्स है या जो ट्रू ब्लैक है वो आपको देखने को नहीं मिल रहा है, तो आपको सिंपली वहाँ पे इस ब्लैक स्लाइडर को लेफ्ट की तरफ ले जाके जो एक्चुअल ट्रू ब्लैक है उसको आप अचीव कर सकते हैं। तो अगर पर्टिकुलरली इस फोटो की बात करें तो यहाँ पे कोई ब्लैक क्लिपिंग नहीं है, मगर यहाँ पे जो ब्लैक है वो थोड़ा सा मुझे फेड देखने को मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे इस ब्लैक स्लाइडर को थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ ले जाके यहाँ पे जो ब्लैक कलर का डिटेल है उसको मैं वापस लाऊंगा। यहाँ पे इसके बाद जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है texture. तो इमेज में जो सारे स्मॉल स्मॉल डिटेल्स है उसको एनहेंस करने के लिए या उस डिटेल्स को डिक्रीज या स्मूथ करने के लिए हम इस texture slider को यूज़ करते हैं। दोस्तों मैं कुछ दिन पहले यहाँ पे डिटेल स्लाइडर में जो शार्पनिंग सेक्शन है उसको मैं बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन किया था। तो बेसिकली जो शार्पनिंग है और जो इस texture को इंक्रीज करना है वो काइंड ऑफ सिमिलर है, पर यहाँ पे जो डिफरेंस है, यहाँ पे जो शार्पनिंग है या आप जब इमेज का शार्पनेस को इंक्रीज करते हो तो ये बेसिकली आपका इमेज का जो हाई फ्रीक्वेंसी एरियाज है, यानी कि उस एरिया जहाँ पे स्ट्रॉन्ग डिटेल है या जो एजेस है वो वेल डिफाइंड है, सिर्फ वहाँ पे ही इम्पैक्ट करता है। पर यहाँ पे जो texture slider है, यानी कि हम जब इस texture slider को राइट की तरफ ले जाते हैं या texture को ज़्यादा करते हैं तो ये बेसिकली हमारा इमेज का जो मिड फ्रीक्वेंसी एरियाज है सिर्फ उन पे ही इम्पैक्ट करता है। तो इसलिए हम इस texture slider को राइट की तरफ ले जाके या texture को ज़्यादा करके हम इमेज में जो स्मॉल डिटेल्स है उसको हम एनहेंस कर सकते हैं, जैसे कि कोई सैंड का ग्रेन या ट्री लीव्स या बर्ड का फेदर का जो पोर्शन मिड फ्रीक्वेंसी रेंज के अंदर पड़ता है, यानी कि यहाँ पे जो एजेस है वो उतना भी अच्छे से वेल डिफाइंड या नहीं है, उस जगह का डिटेल्स हम बढ़ा सकते हैं। ठीक इसी तरह जब हम इस texture slider को लेफ्ट की तरफ ले जाते हैं या texture को कम करते हैं तो ये बेसिकली हमारा इमेज में जो सारे अनवांटेड डिटेल्स है हम उसको रिमूव कर पाएंगे या हमारा इमेज को स्मूथ कर पाएंगे। जनरली हम जब स्किन रिटच करते हैं तो हम इस texture slider को कम करके स्किन को स्मूथ करने के लिए हम बहुत बार इसको माइनस करते हैं। दोस्तों ज़्यादातर टाइम हम इस texture या clarity इन ऑप्शंस को लोकल एडजस्टमेंट्स के लिए यूज़ करते हैं। यहाँ पे मैं बता दूँ, यहाँ पे मैं जो सारे sliders को एडजस्ट कर रहा हूँ इसको हम कहते हैं ग्लोबल एडजस्टमेंट, यानी कि ये जो मैं चेंजेस कर रहा हूँ ये टोटल इमेज पे अप्लाई हो रहा है। और जब हम इमेज का किसी पर्टिकुलर पोर्शन या पर्टिकुलर पार्ट पे कोई एडजस्टमेंट्स करते हैं तो हम उसको लोकल एडजस्टमेंट्स कहते हैं। तो मैं लोकल एडजस्टमेंट्स या लोकल एडजस्टमेंट ब्रश के ऊपर वीडियोस भी जल्दी ही बनाऊंगा। और यहाँ पे वाइल्ड लाइफ या bird photography में हमें जो हमारा सब्जेक्ट है, यानी कि जो बर्ड या एनिमल्स है या उसका बॉडी का कुछ पार्ट्स जैसे कि आईज या बर्ड का फेदर डिटेल्स, उसका ज़्यादा डिटेल्स हमें चाहिए होता है except the background of the subject. तो इसलिए हम ज़्यादा टाइम ये सारे डिटेल स्लाइडर जिसमें इमेज का डिटेल्स एनहेंस होता है उन सारे स्लाइडर्स को हम ज़्यादातर टाइम लोकल एडजस्टमेंट्स में ही यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे अगर इस फोटो की बात करें तो यहाँ पे मैं इस texture slider को थोड़ा सा राइट की तरफ ले जाके बर्ड का जो फेदर डिटेल्स है उसको थोड़ा सा मैं एनहेंस करूँगा। तो यहाँ पे इसके बाद जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है Clarity. तो बेसिकली ये Clarity slider इमेज में से जो लोकल Contrast है उसको इंक्रीज या डिक्रीज करके इमेज का जो एक्चुअल डेप्थ है उसको कंट्रोल करते हैं। तो बेसिकली ये हमारा इमेज का जो मिड टोन है उसमें अफेक्ट करता है। और जब हम इस Clarity slider को राइट की तरफ ले जाते हैं या Clarity को ज़्यादा करते हैं तो फोटोशॉप का एल्गोरिदम हमारा इमेज का मिड टोन में जो Contrast है उसको इंक्रीज कर देता है और इसलिए इमेज में जो texture है वो और भी एनहेंस हो जाता है और आपका इमेज आपको और भी पंची देखने को लगता है। यहाँ पे अगर आप इस Clarity slider को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देते हैं तो ये बेसिकली आपका इमेज का ओवरऑल Contrast पे अफेक्ट करता है और ये आपका इमेज का saturation पे भी स्लाइटली इम्पैक्ट करता है। तो इसलिए मैं आपसे कहूँगा कि आप इस Clarity slider को बहुत ही ज़्यादा मत इंक्रीज़ कीजिए। अगर आप इसको बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ कर देते हैं तो इमेज बहुत ही ओवर डिटेल या अनरियलिस्टिक आपको देखने को लगता है और ये आपका इमेज में नॉइज़ प्रोड्यूस भी कर सकता है। ठीक इसी तरह जब आप इस Clarity slider को लेफ्ट की तरफ ले जाएंगे यानी कि Clarity को कम करेंगे तो आपका इमेज और भी स्मूथ होगा और आपका इमेज में एक सॉफ्ट फोकस इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों मैं यहाँ पे और एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, जब आप इस texture या Clarity या Contrast या शार्पनेस ये सारे डिटेल स्लाइडर जब आप एडजस्ट करते हो तो आपका इमेज को 100% या उससे भी ज़्यादा जूम कर लेना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे ये आपका सब्जेक्ट का बहुत ही माइक्रो डिटेल को एडजस्ट करते हैं और अगर आप जूम आउट पोजीशन पे रखते हैं तो ये बेसिकली आपका इमेज में क्या क्या इम्पैक्ट कर रहा है वो ठीक ठाक से देखना पॉसिबल नहीं होता है। यहाँ पे इसके बाद जो स्लाइडर आपको देखने को मिल रहा है वो है Dehaze. तो बेसिकली हम इस स्लाइडर को एडजस्ट करके इमेज में से हेज को प्रोड्यूस या रिमूव कर सकते हैं। तो अगर हम इस स्लाइडर को राइट की तरफ ले जाते हैं तो इमेज में जो हेज या फॉग है उसको हम टोटली रिमूव कर सकते हैं।
और ठीक ऐसे ही जब हम इस स्लाइडर को लेफ्ट की तरफ ले जाते हैं तो इमेज में और भी ज़्यादा हेज या फॉगी इफेक्ट्स हमें देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर इस फोटो की बात करें तो इस फोटो में मुझे कोई ज़्यादा हेज देखने को नहीं मिल रहा है, पर मैं यहाँ पे इस Dehaze स्लाइडर को थोड़ा सा राइट की तरफ करके इमेज में जो थोड़ा बहुत भी हेज है उस, उसको मैं रिमूव करूँगा। यहाँ पे इसके बाद जो दोनों स्लाइडर आपको देने को मिल रहा है वो है vibrance और saturation. तो बेसिकली हम सभी जानते हैं कि हम इन दो स्लाइडर को इंक्रीज करके हमारा इमेज में जो कलर है या जो सब्जेक्ट का कलर है उसको हम एनहेंस करते हैं। पर यहाँ पे vibrance और saturation में जो मेन डिफरेंस है, जब हम इस saturation slider को प्लस की तरफ करते हैं तो ये बेसिकली हमारा इमेज का हर एक पिक्सल का कलर को एनहेंस कर देता है या कलर को बढ़ा देता है। तो इससे क्या होता है, इमेज में जो सारे पिक्सल ऑलरेडी कलरफुल या सैचुरेटेड है ये उसको भी एनहेंस कर देता है, और इमेज में जो सारे पिक्सल या पोर्शन म्यूटेड है यानी कि डिसैचुरेटेड है ये उसको भी सैचुरेट कर देता है। पर यहाँ पे जो vibrance है, अगर आप vibrance स्लाइडर को इंक्रीज़ करेंगे तो ये आपका इमेज का जो ऑलरेडी कलरफुल या सैचुरेटेड पोर्शन है उसको कुछ नहीं करता है। ये बस आपका इमेज का जो म्यूटेड पिक्सल है यानी कि जो पिक्सल में कलर नहीं है या जो लेस सैचुरेटेड पोर्शन है, ये सिर्फ उस पोर्शन का या उस मिड टोन का कलर को ही एनहेंस करता है। तो इसलिए आप अगर vibrance को इंक्रीज़ करेंगे तो ये बेसिकली आपको एक रियलिस्टिक और एक अच्छा रिजल्ट आपको देता है। पर अगर आप saturation को बहुत ही ज़्यादा कर देते तो आपका इमेज बहुत ही ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड या ओवर कलरफुल लगता है, जो कि आपको नेचुरल नहीं लगता है। दोस्तों यहाँ पे और एक मैं इंपॉर्टेंट चीज़ ऐड करना चाहूँगा। मैं अब तक जिस जिस स्लाइडर को चेंज किया हूँ वो बेसिकली मेरा फाइनल एडजस्टमेंट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हर एक स्लाइडर को जब आप चेंज करेंगे तो ये आपका इमेज का दूसरा पैरामीटर को भी चेंज कर देता है। तो इसलिए प्राइमरीली ये सारे स्लाइडर को एडजस्ट करने के बाद आपको फिर से किसी भी ऑर्डर पे किसी भी स्लाइडर पे जाके आपको फिर से इसको एडजस्ट करना पड़ता है। तो अब मैं इन सारे मॉडिफिकेशन को फिर से थोड़ा बहुत चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे बेसिक एडजस्टमेंट सेक्शन के बाद आपको टोन कर्व एडजस्टमेंट का सेक्शन देखने को मिलेगा। तो अगर इस वीडियो में मुझे ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिला या अच्छा व्यूज़ मिला तो मैं जल्दी ही इस टोन कर्व एडजस्टमेंट के ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। यहाँ पे इसके बाद आपको डिटेल सेक्शन देखने को मिल रहा है और यहाँ पे शार्पनिंग और NOISE REDUCTION का सेक्शन है। तो मैं शार्पनिंग और NOISE REDUCTION के बारे में अलग-अलग दो वीडियो बनाया था, अगर आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और उन दोनों वीडियो में ऐसे ही मैंने एग्जाम्पल के साथ बहुत ही प्रैक्टिकली ये शार्पनिंग और ये NOISE REDUCTION सेक्शन में जो सारे स्लाइडर है उसको एक एक करके एक्सप्लेन किया था। तो अब मैं इस एच एस एल एडजस्टमेंट को थोड़ा सा डिस्कस कर लेता हूँ। तो यहाँ पे एच एस एल एडजस्टमेंट यानी कि ह्यू saturation और ल्यूमिनेंस एडजस्टमेंट्स। तो बेसिकली ये कलर एडजस्टमेंट सेक्शन है। यहाँ पे आके आप इस ह्यू सेक्शन पे आके आप किसी कलर को आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे ग्रीन कलर को लाइट ग्रीन से येलो या डीप ग्रीन तक कर सकते हैं। वैसे ही यहाँ पे और भी कलर्स को आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे जो सैचुरेशन सेक्शन है वहाँ पे आके आप यहाँ पे जो एट कलर्स है उनमें से किसी भी एक पर्टिकुलर कलर का सैचुरेशन को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। और यहाँ पे जो ल्यूमिनेंस सेक्शन है यहाँ पे आके आप इन एट कलर्स का ल्यूमिनेंस को यानी कि इनमें से किसी पर्टिकुलर कलर का ल्यूमिनेंस यानी कि ब्राइटनेस को आप इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। तो इस फोटो के लिए अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि जो स्काई है उसका कलर ब्लू है तो वहाँ पे आपको ज़्यादा ल्यूमिनेंस यानी कि ब्राइटनेस देखने को मिल रहा है और उसका कलर भी हमें ठीक ठाक से देखने को नहीं मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे ल्यूमिनेंस सेक्शन पे आके पर्टिकुलर इस ब्लू कलर का ल्यूमिनेंस को थोड़ा सा कम करूँगा ताकि जो ब्लू कलर का ब्राइटनेस है वो थोड़ा सा कम होगा और उसका जो एक्चुअल कलर है वो हमें ठीक ठाक से देखने को मिलेगा। इसके बाद मैं यहाँ पे सैचुरेशन सेक्शन पे आके पर्टिकुलरली ब्लू कलर का सैचुरेशन को थोड़ा सा इंक्रीज करूँगा ताकि जो स्काई है वो और भी ब्लू और और भी वाइब्रेंट हमें दिखे। और यहाँ पे बर्ड का फेदर की बात करें तो यहाँ पे ज़्यादातर ऑरेंज और येलो कलर ही देखने को मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑरेंज कलर को बूस्ट करूँगा ताकि पर्टिकुलरली ऑरेंज कलर का सैचुरेशन ज़्यादा हो और जो फेदर का कलर है वो और भी थोड़ा सा वाइब्रेंट लगे। और इसके बाद मैं इस येलो कलर का सैचुरेशन को भी थोड़ा सा इंक्रीज़ करूँगा। दोस्तों वीडियो ऑलरेडी बहुत ही लंबा हो चुका है और आप में से जो लोग इतना तक वीडियो को देखा है मैं उनसे कहूँगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा उसका फीडबैक नीचे कमेंट पे ज़रूर देना। और अगर आपको ये वीडियो वाकई में अच्छा लगा या आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला तो मैं उनसे कहूँगा कि आप प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्त या रिलेटिव के साथ शेयर कीजिए जो एक्चुअल में बेसिक Post-Processing सीखना चाहते हैं, क्योंकि अगर इस वीडियो में मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो मैं बहुत ही जल्दी से और भी जो सारे बेसिक एडजस्टमेंट या Post-Processing का वीडियो है मैं जल्दी ही पोस्ट करूंगा। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना। अगर आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक में भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम और फेसबुक लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। तो इसमें मेरे पास इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में।